Hello friends, welcome back to our YouTube channel. Lecture 3 में आपका स्वागत है। इसके पहले कि हम क्वेश्चन स्टार्ट करें, कुछ इंपॉर्टेंट बातें बता देते हैं और सभी के लिए हैं। जनरल बात है, जनरल साइंस और कंप्यूटर MPPEB के लिए इंपॉर्टेंट है, मैं भी स्वीकार करता हूँ, लेकिन सिर्फ जनरल साइंस और कंप्यूटर ही इंपॉर्टेंट है या इसी के दम पे सिलेक्शन लिया जा सकता है, ऐसा मैं नहीं मानता हूँ। मैथमेटिक्स, हिंदी, एप्टीट्यूड, इंग्लिश और जीएस ये भी अपनी अहमियत रखते हैं और बहुत ज़्यादा रखते हैं। अगर रिसर्च पॉइंट ऑफ व्यू से देखा जाए तो इसमें रिसर्च जिस स्तर की सफलतापूर्वक की जा सकती है वैसी अन्य सब्जेक्ट्स में नहीं की जा सकती है। तो एक जनरल सलाह है कि कंप्यूटर और जनरल साइंस को सबसे लास्ट में आप रिसर्च पॉइंट ऑफ व्यू से रखिए, पढ़ने के पॉइंट ऑफ व्यू से नहीं कह रहे हैं। पढ़ने के लिए क्या रिसोर्सेज यूज किए जाने चाहिए, तो लूसेंट से अच्छी book as per as JEE level is concern नहीं है। जो भी किताबें मार्केट में या जो भी यूट्यूब चैनल पे क्वेश्चंस भी आपके सामने मिलेंगे वो उन्हीं के सबसेट होते हैं, क्रिएट किए जाते हैं, ऑप्शंस इन रीशफल किए जाते हैं, ये रहता है। अब बात आती है हमारे पॉइंट ऑफ व्यू से कि आप इसमें क्या बेहतर कर सकते हैं। तो हम कोई भी कार्य ऐसे आपके सामने परोसते नहीं हैं कि हमें व्यूज मिल जाएं या हमसे कोई जनसंख्या जुड़ जाए और हम पॉपुलर हो जाएं, इस इंटेंशन से काम हुआ ही नहीं है शुरुआत से। ये जो सीरीज़ शुरू कर रहे हैं ये सीरीज़ ऐसी है कि अगर कोई 21 तारीख को 22 तारीख को भी इस चैनल पर पहुंचा और उसने 8 से 10 घंटे यहाँ बिता दिए, 6 से 8 घंटे बिता दिए, तो वो वहाँ जाकर नॉन टेक के पोर्शन में ऐसा नहीं होगा उसके साथ कि उसका सिलेक्शन रुक जाए, इवन उसकी सिविल अच्छी है। तो यहाँ पे पर्पज क्लियर कर दें। जैसे कुछ लोग कह रहे थे कि बाकी सेक्शन हम देख लेंगे, जीएस, जीके और कंप्यूटर जनरल साइंस आप देख लो, तो आप कहीं और कोई चैनल देख लो या बुक पढ़ लो। तो ये एक संकल्प के साथ चीज़ें चल रही हैं, चीज़ें इतनी हल्की नहीं हैं जितनी आपको लगती हैं, वो निर्भर करता है कि आप चीज़ों को कैसे देखते हैं। तो ये चीज़ इंपॉर्टेंट है कि GS, GK, computer science and general science will come accordingly, जैसे हम चीज़ों को लेके चलेंगे जिससे आप तैयारी में बेहतर फील करें। सबसे पहले उस काम को करते हैं जिसमें सबसे ज़्यादा पॉसिबिलिटी है, लोग भ्रम में रहते हैं। मैथ में लोग भ्रम में रहते हैं। 14 क्वेश्चन में हम आपको बता रहे हैं, जिनको भी ये लगता है कि इसमें पढ़ने की ज़रूरत नहीं है, they will go to the question corrected effectively to 8। और जो इस पे विश्वास पे हैं कि हम पेपर को समझेंगे, जानेंगे, अगर कोई सही से चीज़ों को इम्प्लीमेंट करके समझा रहा है तो उसको पचाने की भी क्षमता रखेंगे, तो they will go to the 12 to 13 to 14। अभी इसमें जो 3 नॉन न्यूमेरिकल क्वेश्चन आते हैं उनकी भी हम एनालिसिस कर रहे हैं कि क्या रिसोर्सेज उनके हो सकते हैं कि आप 14 में 14 अटेम्प्ट कर पाएँ और एटलीस्ट 12 टू 13 करेक्ट कर पाएँ। सेक्शन वाइज चीज़ें जब आप करते हैं तो आपकी एक्यूरेसी भी बढ़ती है और चीज़ों के प्रति अंडरस्टैंडिंग भी बढ़ती है। ज़बरदस्ती का एक हालो कॉन्फिडेंस लेके जब आप एग्जाम में जाते हैं तो आप बहुत बुरी तरह बैकअप्ड होते हैं। बैकडअप होते हैं का मतलब जब आप अगले एग्जाम की तैयारी करते हैं तो एक बहुत तगड़ा आपको ऑलरेडी झटका लग चुका होता है, क्योंकि आपने सब चीज़ें इल्यूजन में और अननेसेसरी सेल्फ कॉन्फिडेंस में की हैं। तो यही है, इवन अगर आप हमारी इन बातों से कहीं हर्ट या फील होते हैं तो you can Substitute this person to someone else, it's also option exist for you. खैर क्वेश्चंस को देख लेते हैं। जो लोग हिंदी भाषी हैं अगर इसको देख रहे हैं घबराइएगा नहीं, मेरी बातचीत को आप ध्यान से सुनिएगा, कहीं पे भी बहुत ज़्यादा इंग्लिश का वो नहीं रहता है, चीज़ें स्पष्ट रहती हैं। अब परपेंडिकुलर का मतलब लंब होता है, लाइन का मतलब लाइन होता है, तो ज़्यादा डिफिकल्ट होगा नहीं। खैर आइए इस क्वेश्चन को समझते हैं। ये question competition point of view से बहुत इंपॉर्टेंट है, मतलब ये अगर आप कल ले जाते हैं तो आप कम से कम 80% लोगों से लीड करेंगे, मे बी 85% लोगों से, क्योंकि ये जनरली लोग वहाँ या तो गलत करेंगे या तो छोड़ देंगे, तो या तो वो निगेटिव लाएंगे या जीरो लाएंगे, और आपके पास पॉसिबिलिटी है करेक्ट करने की। तो इसका एक फंडामेंटल 3 स्टेप है, उनको समझ लेते हैं। पहले क्वेश्चन की बात को समझते हैं कि क्या कह रहा है। एक कोई पॉइंट पी है 1 2 3, 1 2 3, और यहाँ से एक लाइन है, ये थ्री डी लाइन है, मतलब हम टू डी में बना रहे हैं, एग्जैक्टली ये थ्री डी लाइन होगी जो स्पेस में एग्जिस्ट करेगी, पॉइंट भी स्पेस में एग्जिस्ट करेगा, एक्स वाई जेड की चर्चा की गई है। तो इस लाइन पे कोई परपेंडिकुलर बना है, मान लेते हैं ये पॉइंट एम है, हम उस लाइन पे एक पॉइंट ले लेते हैं X Y Z, general point, और इस लाइन की ये इक्वेशन है, वो ये कह रहा है कि जो लेंथ है ये परपेंडिकुलर की ये कितनी होगी। सिंपल सी बात इतनी पूछ रहा है। इस लेंथ की परपेंडिकुलर की लेंथ निकालने के लिए हमारे पास एक्स वाई जेड पॉइंट्स होने चाहिए, और इन दोनों के बीच की दूरी, दो पॉइंट्स की थ्री डी के प्लेन में बीच की दूरी निकालने में कोई दिक्कत नहीं है। अब समस्या ये आएगी ये लाइन निकाले कैसे जाए। टू डी लाइन में तो हम वैल्यू रख के इक्वेशन में कुछ कर सकते हैं, दो एक पॉइंट और पता हो उसको सॉल्व कर लें तो एक्स वाई की वैल्यू निकल आएगी, कुछ पॉसिबिलिटीज है। थ्री डी में क्या होता है, यहाँ पे एक टर्म यूज होता है that is called direction ratio, इसी को बोलते हैं डायरेक्शन कोसाइन। इसका मतलब ये होता है कि अगर कोई पॉइंट यहाँ एग्जिस्ट कर रहा है और ये एक्स एक्सिस से अल्फा एंगल अगर इस पॉइंट को मिलाने वाली लाइन बनाती है, और वाई एक्सिस से ये बीटा एंगल बनाता है, और जेड एक्सिस से ये गामा एंगल बनाता है, तो cos alpha cos beta cos gamma को उसका डायरेक्शन रेशियो बोला जाता है, जिसका बेसिक मीनिंग है position of a point with respect to coordinate axis in the form of angle. ठीक है, तो ये डायरेक्शन रेशियो और डायरेक्शन कोसाइन की फीलिंग आपको पता चल जाएगी कि होता क्या है। अब इसका यूज कैसे होता है वो समझ लीजिए। जब ये चीज़ फंडामेंटली आपकी क्लियर हो जाएगी, क्योंकि वहाँ इस क्वेश्चन में वो आपको फंसाएंगे और जनरली दे देते हैं ये क्वेश्चन। उसका यूज ये होता है कि जैसे ये इक्वेशन है, इसको आप x minus six upon three बराबर y minus seven upon two बराबर जेड माइनस सेवन अपॉन वहाँ माइनस टू था बराबर लैम्डा, ये प्रिंटिंग मिस्टेक है। जब ये करके आप x की वैल्यू निकालेंगे तो आएगा थ्री लैम्डा प्लस सिक्स, और y की वैल्यू आपकी आएगी टू लैम्डा प्लस सेवन, और z की वैल्यू आपकी आएगी minus two lambda plus seven. ये जो x की वैल्यू आई है इसमें से जो पॉइंट, जो पॉइंट आपको दिया है, कौन सा पॉइंट दिया है आपको 1 2 3, जो पॉइंट P 1 2 3 दिया है, इसको आपको इसमें से घटाना है, और जब आप घटाएंगे तो that will be considered as the direction ratios of the line. तो वो कितना हो जाएगा, वो हो जाएगा थ्री के प्लस सिक्स में एक घट जाएगा तो ये थ्री के प्लस फाइव बचेगा, यहाँ पे टू लैम्डा प्लस सेवन में दो घट जाएगा, टू लैम्डा प्लस फाइव बचेगा, यहाँ पे तीन घट जाएगा तो minus two lambda plus four बचेगा। ये स्टेप इसी में हम कंप्लीट किए दे रहे हैं। तो हमारे पास क्या बचा, three lambda plus five, two lambda plus five और minus two lambda plus four. अब ये जो डायरेक्शन रेशियो है, ये जो डायरेक्शन रेशियो है, ध्यान से देखिएगा, ये लाइन है, इसके डायरेक्शन रेशियो इसी के नीचे वाले माने जाते हैं, थ्री टू और माइनस टू। तो ये थ्री टू माइनस टू इस लाइन का हो गया। और जो पी पॉइंट से परपेंडिकुलर ड्रा किया हमने, यम दिखाया, उसके वही हो गए जो हमने निकाले थे। कौन से, three lambda plus five, three lambda plus five निकाला था, और कौन सा निकाला था, टू लैम्डा प्लस फाइव निकाला था, minus two lambda plus four निकाला था। तो वो लैम्डा वाले इसके हो गए। अब इसकी कंडीशन ये होती है कि जब आप डायरेक्शन रेशियो को पढ़ेंगे, अगर दो लाइंस के डायरेक्शन रेशियोज पता हैं, वो आपस में परपेंडिकुलर हैं, मान लेते हैं कि पहली लाइन का direction ratio L one L two, L one M one M N one है और दूसरे का L two M two N two है, तो इस कंडीशन में L one L two plus M one M two plus N one N two बराबर जीरो होता है। This is perpendicular condition. जैसे लाइंस का स्लोप पता हो, perpendicular condition M one M two बराबर माइनस वन होता है, ऐसे in the case of the direction ratios L one L two M one M two N one N two बराबर जीरो होता है, और उससे आपकी एक लैम्डा की वैल्यू निकल आएगी, उसके बाद चीज़ें आसान हो जाएंगी। तो हमको क्या करना है, जो वैल्यू हमने लैम्डा में पीछे निकाली है और ये थ्री टू माइनस टू जो इस लाइन का डायरेक्शन रेशियो है, उसको परपेंडिकुलर के डायरेक्शन रेशियो के साथ multiply with the summation equal to zero कर देंगे। और जब हम करेंगे तो क्या आएगा, ये आएगा थ्री लैम्डा प्लस, भले देर लग रही है लेकिन कॉन्सेप्ट आपका क्लियर हो जाएगा बिल्कुल एकदम crystal clear, into three plus, इसके बाद क्या रहेगा two lambda plus five into two, और इसके बाद रहेगा minus two lambda plus four into minus two, minus two ही तो था उसके नीचे, माइनस टू, वो वहाँ पे माइनस टू है, कन्फ्यूजन नहीं हो, बराबर जीरो। अब इसको खोल लेंगे, नौ लैम्डा हो जाएगा, नौ चार तेरह लैम्डा हो जाएगा, माइनस प्लस सत्रह लैम्डा करके जब आप सॉल्व करेंगे तो सत्रह लैम्डा प्लस सत्रह बराबर जीरो आएगा, यानी लैम्डा बराबर माइनस वन आएगा। इसको जब सॉल्व करेंगे, जोड़ेंगे तो ये आ जाएगा seventeen lambda plus seventeen is equal to zero, यानी lambda is equal to minus one. अब lambda is equal to minus one आ गया, उठा के वो पॉइंट्स जो यक्स बराबर आपने लिखा था three lambda plus six, two lambda plus seven, two lambda minus two lambda plus seven, उसमें उठा के रख दो जाके, तो पॉइंट्स आपके आ जाएंगे थ्री, जब थ्री लैम्डा प्लस सिक्स करेंगे तो माइनस सिक्स हो जाएगा, है ना, तो माइनस थ्री प्लस सिक्स तो थ्री आ जाएगा पॉइंट पहला वाला, और दूसरा वाला आपका आ जाएगा फाइव, और तीसरा वाला पॉइंट आ जाएगा nine. Don't get confused, we are putting the value of lambda over the value of x, three lambda plus x minus three plus six three, two lambda plus seven minus two plus seven five, उसके बाद minus two lambda plus seven, minus two lambda minus one seven नौ हो जाएगा, तो तीन पाँच नौ वो पॉइंट आ गया। क्वेश्चन खत्म हो गया, सिर्फ इतना बचा है। एक पॉइंट वन टू थ्री है, एक पॉइंट थ्री फाइव नाइन है। बीच की डिस्टेंस निकालनी है, x two minus x one का whole square plus y two minus y one का whole square plus z two minus z one का होल स्क्वायर। तीन में एक गया दो बचा, दो का होल स्क्वायर चार हो गया, पाँच में दो गया तीन बचा, होल स्क्वायर नौ हो गया, नौ में तीन गया छः गया, होल स्क्वायर छत्तीस हो गया, अंडर रूट के अंदर छत्तीस नौ पैंतालीस चार उनचास यानी सात यूनिट आंसर आ जाएगा, जो कि दिए गए ऑप्शन में से एक ऑप्शन था। तो फिर से क्लियर कर दें what we have to do. सबसे पहले इसकी वैल्यू लैम्डा के बराबर लेनी है, इससे एक्स वाई जेड की वैल्यू निकालनी है। जो वैल्यू आ जाए, जो वैल्यू आ जाए उसमें से one two three point respectively घटा देने हैं, वो हमारा direction ratio L one L two L three हो जाएगा। और इसके नीचे जो दिए हैं वो ये L one M one N one हो जाएगा, वो L two M two N two के बराबर ट्रीट किए जाएंगे। उसके बाद दोनों को आपस में मल्टीप्लाई करके जीरो करके लैम्डा की वैल्यू निकालनी है, उससे हमें एक्स वाई जेड की वैल्यू एग्जैक्टली पता चल जाएगी, उन पॉइंट के बीच की दूरी निकाल देनी। इसका कोई शॉर्टकट नहीं है, कोई आपको बता रहा है तो वो आपको कहीं ना कहीं किसी वैरायटी वाले क्वेश्चन में फंसा देगा, तो इस बात को याद रखिए। चलिए क्वेश्चन हो गया, अगले क्वेश्चन की तरफ रखते हैं। For the quadratic equation k minus one x square बराबर three k x plus one, if the sum of the roots is six then the value of k. A x square plus b x plus c अगर इक्वेशन हो, बी एक्स प्लस सी बराबर जनरल इक्वेशन हो जीरो, तो sum of roots S O R sum of roots जो होता है वो माइनस बी बाई ए होता है। इस इक्वेशन को इसी फॉर्मेट में कन्वर्ट कर लीजिए, तो ये k minus one into x square minus three k x minus one बराबर जीरो हो जाएगा। यहाँ से b की वैल्यू, अब जनरली क्या होता है कि वहाँ ऑप्शन ऐसा भी दे देंगे कि आपने यहाँ से बी थ्री के बोल दिया, जबकि बी एग्जैक्टली में माइनस थ्री के, इतने से भी ऑप्शन मिल जाता, गलत हो गया। बाद में आता है ये क्यों नहीं ध्यान में गया। तो यहाँ सम ऑफ रूट्स क्या हो जाएगा, छः दिया है, minus b, b minus three k है तो माइनस बी कितना हो जाएगा थ्री के बटे ए, ए कितना है के माइनस वन, सॉल्व कर दीजिए तो छः के माइनस छः बराबर थ्री के, तो यहाँ से थ्री के बराबर छः यानी के बराबर दो आ जाएगा। क्वेश्चन सॉल्व हो गया, के की वैल्यू पूछी थी। इसके बाद अगला क्वेश्चन है, five coins are tossed simultaneously, find the probability of exactly three heads. ये क्वेश्चन हमने उस दिन भी बताया था कि प्रोबेबिलिटी का ये क्वेश्चन जरूर पूछा जा रहा है, और इस क्वेश्चन के सॉल्व करने के दो तरीके हैं। एक अपनी अंडरस्टैंडिंग से सॉल्व करना कि इतने कॉइन आएंगे तब ये ये कंडीशन बनेगी, यानी तीन हेड आएंगे तो दो टेल नहीं आएंगे। एक सिंपल फार्मूला यूज करो, effective probability is equal to, सबसे रामबाण फार्मूला है, पी की पावर आर, क्यू की पावर एन माइनस आर. यहाँ पे आर वो होता है जिसकी वो एग्जैक्टली बात कर रहा है, और प्रोबेबिलिटी भी उसी आर से रिलेट करके होती है, और क्यू उस बात के ना होने की प्रोबेबिलिटी होती है। तो ध्यान से देखिएगा कि क्या हो जाएगा यहाँ पे। एन सी आर मतलब पाँच कॉइन है, तीन में हेड आना है तो तीन फेवरेबल कंडीशन हो गई, फाइव सी थ्री। अब थ्री हेड आए इस बात की प्रोबेबिलिटी, हेड आए इस बात की प्रोबेबिलिटी वन बाई टू, कितनी बार आए, तीन बार आए। हेड ना आए इस बात की प्रोबेबिलिटी वन बाई टू, पावर पाँच में तीन घटा दो। अब सिंपली फाइव सी थ्री की वैल्यू निकालो, five into four into factorial three बटे फैक्टोरियल थ्री और पाँच में तीन गया फैक्टोरियल टू इंटू एक बटे दो की पावर पाँच, कितना हो जाएगा? एक बटे दो की पावर पाँच करेंगे तो एक बटे बत्तीस आएगा, एक बटे बत्तीस ही तो आएगा, एक बटे दो की पावर अगर पाँच करेंगे, तीन इसकी दो इसकी, तो आठ और चार आठ चौको बत्तीस होगा। अब बत्तीस होगा, देखो फैक्टोरियल थ्री फैक्टोरियल थ्री यहाँ से कटा, दो दूनी चार, फैक्टोरियल दो की वैल्यू दो होती, दो दूनी चार और दो से ये सोलह, आपका इफेक्टिव आंसर पाँच बटे सोलह आ गया। Simple formula N C R P की पावर आर, क्यू की power N minus R, R is the favourable events जिसकी हम बात कर रहे हैं, वही रख देते हैं, कोई क्लियर कोई डाउट नहीं है। अगला क्वेश्चन फिर से बहुत इंपॉर्टेंट है, जैसे क्वेश्चन नंबर सेवन सिक्स था जिसकी हमने बात की थी, इसमें भी गलतियां होंगी, इसमें आपकी वो पढ़ाई काम आएगी जब आपने I T J U P CET की तैयारी की होगी, तो आपको ये ग्राफ बनाना सिखाया गया होगा। अगर नहीं बनाना सिखाया गया तो थोड़ा सा यहाँ समझ लेते हैं। एक्चुअली में जब भी मॉड का ग्राफ होता है तो सबसे पहले वो पॉइंट निकाला जाता है जिस पे उसकी वैल्यू जीरो हो। अगर आप यहाँ एक्स बराबर वन रखेंगे तो एक्स माइनस वन की वैल्यू जीरो हो जाएगी, तो वाई जीरो हो जाएगा, यानी वो पॉइंट मिल गया जहाँ से मॉड की वैल्यूएशन शुरू होगी। वैल्यूएशन इन द सेंस, अगर यक्स हम वन से कम रखेंगे, यक्स हम वन से कम रखेंगे तो एक्स माइनस वन की वैल्यू निगेटिव आएगी, लेकिन, लेकिन नेट में वैल्यू पॉजिटिव आएगी। इवन अगर हम यक्स निगेटिव रखेंगे तो भी वाई की वैल्यू पॉजिटिव आएगी। तो जैसे जैसे हम वैल्यू यहाँ पे मान लो वन से कम रखी तो वाई की वैल्यू पॉजिटिव आई, फिर वन रखी तो वाई की वैल्यू पॉजिटिव आई, फिर वन से कम रखा फिर वाई की, तो आपको एक लाइन इस डायरेक्शन में मिलेगी, एक लाइन इस डायरेक्शन में मिलेगी। तो ये इफेक्टिवली ग्राफ होगा mod of x minus one का। और जब आप I T J वगैरह में पढ़ते होंगे तो ये लाइन पहले जनरली ऐसे ड्रा कर लो, फिर उसका मिरर इमेज इधर आ जाएगा अगर मॉड लगा, ऐसे तमाम तरीके की पॉइंट ऑफ व्यू से चीज़ें पढ़ाई जाती हैं। बट फिलहाल mod of x minus one का ये ग्राफ बनेगा। ग्राफ बनाने से ईजी हो जाएगा एरिया निकालना, यहाँ इंटीग्रेशन लगाने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी, वो आसान रहता है। अब y बराबर वन लाइन होती है एक्स एक्सिस को, एक्स एक्सिस के पैरेलल जाने वाली लाइन जिसकी डिस्टेंस वन हो। अगर आप ये लाइन खींचेंगे तो ये इसी पॉइंट से होके जाएगी, ये समझने में कोई दिक्कत नहीं होगी क्योंकि जब y बराबर जीरो, y बराबर वन करेंगे तो x बराबर जीरो आएगा, यानी x बराबर जीरो पे y बराबर वन आएगा इस इक्वेशन के लिए। तो ये जो त्रिभुज बन रहा है इसकी वो क्षेत्रफल पूछ रहा है और वो निकालना बड़ा आसान है क्योंकि यहाँ से यहाँ की डिस्टेंस वन है तो ये पॉइंट वन कामा जीरो हो गया, ठीक। अब ये इस लाइन को कहाँ काटेगा, अगर आप ध्यान से देखें तो ये इस लाइन को टू पे काटेगा जाके। वो कैसे निकालेंगे आप, वो आप कैसे निकालेंगे, y बराबर वन रखिए और इसको प्लस से खोल दीजिए क्योंकि पॉजिटिव डायरेक्शन में है, तो x बराबर वन प्लस वन टू आ जाएगा, तो ये पॉइंट टू कामा वन हो जाएगा। अच्छे से बना देते हैं एक बार क्लियर समझने के लिए। ये आपका x minus one का ग्राफ है, ये लाइन जा रही है, ये पॉइंट आपका टू एक्स में निकलेगा जाके और y में वन है तो ये पॉइंट टू कामा वन हो जाएगा। ये वन कामा जीरो दिख ही रहा है और ये जीरो कामा वन है। तीन पॉइंट पता है, आराम से फार्मूला लगाइए, ट्रायंगल के एरिया का क्या फार्मूला होता है, one by two x one y two minus y three, यही तो फार्मूला होता है। देखिए ये फार्मूला होता है ट्रायंगल के एरिया का, अगर तीन पॉइंट पता हो, one by two mod of x one bracket में y two minus y three और फिर उसके बाद प्लस एक्स टू ब्रैकेट में y three minus y one और फिर उसके बाद एक्स थ्री ब्रैकेट में y one minus y two. Question solve हो जाएगा और आपका आंसर जब निकालेंगे इसका तो केवल वैल्यू रखते चले जाएंगे और आपका final answer one square unit आ जाएगा। फाइनल आंसर आपका वन स्क्वायर यूनिट आ जाएगा। तो ये क्वेश्चन हो गया। अगला क्वेश्चन देख लेते हैं। अगला क्वेश्चन अगेन ये तो बहुत ज़्यादा है, इसमें तो नब्बे परसेंट फेल कर जाएंगे, इसमें नब्बे परसेंट फेल कर जाएंगे। ये बेनिफिट होता है जब आप प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन लगाते हैं तो कम से कम इतना तो जान लीजिए कि कम से कम पच्चीस टॉपिक वो पूछ रहा है, उस पच्चीस टॉपिक में एक भी गलती नहीं करनी है और जो नया टॉपिक आए वहाँ बहुत सोच समझ के उस टॉपिक में हमें अटेम्प्ट करना है। तो उन पच्चीस टॉपिक पे आपकी बहुत तगड़ी पकड़ होनी चाहिए। कम से कम हम चौदह क्वेश्चंस के प्रति तो ऐसी नज़र रखें कि हाँ हमारे सच में तैयार हैं। बड़ा डिफरेंस होता है जब लड़ाई सिलेक्शन की होती है तो सिलेक्शन के पॉइंट ऑफ व्यू की पढ़ाई और इमेजिनेटिव पॉइंट ऑफ व्यू की पढ़ाई में बड़ा डिफरेंस होता है। इवन हम, मेरी मैथ बहुत अच्छी रही, जब यूपीएससी वगैरह का एग्जाम होता था तो मैं ये चैलेंज खुद को करके जाता था कि मैं जो सी सेट का पेपर होता है तो उसमें तो मेरा एक भी गलत नहीं होना चाहिए। और जब पेपर हाथ में आता था तो पता चलता था एक तो छोड़ो आठ दस नहीं कर पाओगे, क्योंकि वहाँ पे जो पेपर बनाता है वो इस इंटेंशन को जानता है कि इसमें लोग ऐसे भी होंगे, तो उनके लिए कुछ क्वेश्चन ऐसे रखता है कि वो उन्हीं में जूझते रहें। ऐसे ही छोटे पेपर में भी आपके सामने एक दो क्वेश्चन रखे जाते हैं और वहाँ अगर आप लीड कर जाते हैं तो आप पूरे एग्जाम में लीड कर जाते हैं। खैर, सरल क्वेश्चन में गलती न करते हुए ये क्वेश्चन है, if x and y are deviations from mean x bar and y bar respectively, if r is equal to this, sigma x y is equal to this और सिग्मा वाई ये वाला आठ और सिग्मा एक्स स्क्वायर नब्बे, तो एन की वैल्यू है। ये प्योरली मैथमेटिकल है, इसमें सिर्फ दो फार्मूले आपको याद हों और ये घुमा घुमा के पूछेगा, ये घुमा घुमा के पूछेगा, ये हमें भरोसा है, ये फिर से इस बार पूछेगा। Sigma y is equal to sigma of y square, ये डेविएशन से रिलेटेड फार्मूले हैं, इनमें बहुत ज़्यादा मतलब वो नहीं है कि प्रूफ क्या है, यही याद रख लीजिए, ये बहुत है। और आर की जो वैल्यू होती है वो sigma of x y upon under root के अंदर sigma x square into sigma y square. ये दो फार्मूले अगर आपको याद हो गए तो इससे रिलेट करके क्वेश्चन गलत नहीं होगा। एक फार्मूला और होता है, वो जब नेक्स्ट क्वेश्चन आएगा तो उसको इंक्लूड कर देंगे। अभी इन दो फार्मूले पे आपकी नज़र बहुत अच्छी होनी चाहिए। अब आप यहाँ से देखिए कि एन यहाँ आ रहा है, सिग्मा वाई की वैल्यू पता है हमें, इसकी वैल्यू पता चल जाए तो हम एन निकाल लेंगे। अब हम दूसरे फार्मूले में जाएं, आर की वैल्यू पता है, सिग्मा एक्स वाई पता है, सिग्मा एक्स स्क्वायर पता है, तो सिग्मा वाई स्क्वायर आ जाएगा। यानी पहले ये फार्मूला यूज कर दो, दूसरी बार में ये कर दो, क्वेश्चन खत्म हो गया। तो एक किसी भी क्वेश्चन के प्रति इस तरीके की अगर अप्रोच रखेंगे तो सरल हो जाएगा। कुछ नहीं है, आर की वैल्यू आप उठा के रखिए, आर की वैल्यू है जीरो पॉइंट फाइव, उसी फार्मूले में जीरो पॉइंट फाइव बराबर क्या था, सिग्मा एक्स वाई यानी वन ट्वेंटी बटे क्या था, अंडर रूट में सिग्मा एक्स स्क्वायर यानी नाइन्टी और इंटू सिग्मा वाई स्क्वायर।
जब इसको सॉल्व करोगे तो आपको सिग्मा वाई स्क्वायर की वैल्यू मिल जाएगी, उठा के वहाँ पे रख देनी है जाकर, आठ बराबर under root sigma Y square upon N, वहाँ से एन की वैल्यू आ जाएगी। और चाहें तो सिग्मा वाई स्क्वायर को सीधे जो फार्मूला था आपका आ, आठ बराबर हो जाएगा सिग्मा वाई स्क्वायर बटे एन, यहाँ से सिग्मा वाई स्क्वायर अगर आप निकालेंगे तो ये चौंसठ एन आ जाएगा, उठा के यहाँ सीधे चौंसठ एन कर दीजिए और इसको सॉल्व कर लीजिए। और सरल बता देते हैं, इसको वन बाई टू हो जाएगा, दो सौ चालीस आएगा, होल स्क्वायर कर दीजिए तो एन की वैल्यू आ जाएगी। नहीं तो यहाँ से देखिए नब्बे और चौंसठ, नब्बे गुणा चौंसठ करोगे तो नब्बे में अगर दस का गुणा कर दो तो इसका अंडर रूट तीस आ जाता है और चौंसठ का अंडर रूट आठ आ जाएगा, दोनों को मिला के दो सौ चालीस होगा, एक सौ बीस बटे दो सौ चालीस, वन बाई टू और इधर भी वन बाई टू, तो एन की वैल्यू दस दूर से दिख रही है, लेकिन ऐसे नहीं करना है वहाँ पे, वहाँ पे बाकायदे वैल्यू रख के करना है, तो एन की वैल्यू दस आ जाएगी। कुछ भी कठिन नहीं है, वही दो फार्मूले हैं। फिर से एक बार बता दे रहे हैं, पहला फार्मूला था under root sigma Y square बटे एन और दूसरा था आर बराबर सिग्मा ऑफ एक्स वाई बटे अंडर रूट के अंदर दोनों का multiplication. Don't forget it, it is very important. It is not easy to grasp in first time, but it is very important when you will read two or three times. आखिरी क्वेश्चन देखते हैं। Shyam travels 750 kilometers to this village partly by train and partly by motorcycle. He takes 6 hours if he travels 550 kilometer by train. कहने का मतलब है श्याम जो है 750 किलोमीटर चलता है अपने गांव को और उसमें वो छः घंटे लेता है 550 किलोमीटर ट्रेन से जाता है और बाकी मोटरसाइकिल से जाता है, तब छः घंटे लगते हैं। लेकिन अगर यही डिस्टेंस वो 600 किलोमीटर वाया ट्रेन चला जाए और बाकी डिस्टेंस वो मोटरसाइकिल से चला जाए तो 30 मिनट ज़्यादा लगते हैं। स्पीड ऑफ ट्रेन पूछा है। देखो इन क्वेश्चंस को कोई ट्रिक से सॉल्व करना या तुक्का लगाना या बाई ऑप्शंस जाना, उससे ज़्यादा आसान है कि इस क्वेश्चन को सही से समझ लेना, इस क्वेश्चन को सही से समझ लेना, इसके पीछे के कॉन्सेप्ट को समझ लेना, तो आपके लिए कुछ भी कठिन नहीं रहेगा। पहले आप ये देखिए कि जो टाइम आता वो आता कैसे है, मतलब टाइम इन द सेंस उस टाइम को आप पकड़ते कैसे हैं, ये बहुत इंपॉर्टेंट है। जैसे यहाँ पे 550 किलोमीटर वो चला बाई ट्रेन, मान लो ट्रेन की स्पीड we one है तो 550 किलोमीटर बटे we one कर दोगे तो ये टाइम हो जाएगा, उस डिस्टेंस को कवर करने में लगा टाइम। अब टोटल 700 थी तो 200 वो चला मोटरसाइकिल से, उसकी स्पीड मान लो we to है, तो 200 बटे we to कर दोगे तो क्या हो जाएगा, ये मोटरसाइकिल की स्पीड के बाद का टाइम हो जाएगा। दोनों के जोड़ के आपने 6 घंटे लिख दिया, एक इक्वेशन बन गई 550 बटे we one plus दो सौ बटे we to बराबर छः, एक इक्वेशन बन गई। अब देखना दूसरी इक्वेशन क्या बनेगी, दूसरी इक्वेशन बनेगी 600 बटे we one plus अब कितना बचा डेढ़ सौ बटे we to, अब कितना हो गया छः दशमलव पाँच, आवर्स के पॉइंट ऑफ व्यू में करो तो छः दशमलव पाँच ही तो लिखोगे, तीस मिनट एक्स्ट्रा लग गया। और पहली इक्वेशन क्या थी पाँच सौ पचास बटे we one प्लस दो सौ बटे we to बराबर क्या था, छः, यही था। अब इन दोनों को दो इक्वेशन है, सिंपली सॉल्व करना है। इसमें आप दो का, इसमें आप चार का गुणा कर दो, इसमें आप तीन का गुणा कर दो, इधर का हिस्सा छः सौ बटे we to हो जाएगा, इधर भी छः सौ बटे we to हो जाएगा, ये ये हिस्सा आपस में घट जाएगा, वन अपॉन we one आ जाएगा तो we one आ जाएगा, और वही पूछ रहा है find the speed of train to nearest whole number, solve हो जाएगा। तो मुझे नहीं लगता कि इसमें कोई दिक्कत होगी, बस वैल्यू पुट करके सॉल्व करना है। अगर सॉल्व करेंगे आपको तो वी वन की वैल्यू चौरानवे किलोमीटर पर आवर आएगी। सिंपल है, मतलब दो इक्वेशन दो अननोन, it's easy. तो यही है। अगले वीडियो में हम कोशिश करेंगे कि जो क्वेश्चन बहुत सिंपल हैं, बेहद सिंपल हैं, मुझे लगता है कि ट्वेल्थ लेवल की थोड़ी बहुत भी गणित पढ़ी होगी, आप लग, कर लेंगे तो उनको हटा देंगे और कोशिश करेंगे दो ईयर के क्वेश्चंस, क्वेश्चन पेपर के क्वेश्चंस आपके सामने रखें और थोड़ा फास्ट फॉरवर्ड तरीके से उनको सॉल्व करें। होपफुली वीडियो आपको अच्छा लगेगा। मिल, मिलते हैं सीरीज के नेक्स्ट लेक्चर में।